जैस्मीन नहीं रुबीन अदला के कहने पर उठे अलिगोनी आखिर एसा क्यों चलिए जानते हैं टीवी रियालेटी शोब बिग बॉस की घर में मॉर्निंग की शुरुवात हो चुकी है जहां सभी कंटेस्टेंट जूमते हुए नजर आएं तो वहीं अलिगोनी सोती हुए नजर आएं हाला कि बिग बॉस ने कुकड कुक बजाया भी लेकिन अलिगोनी एक बार भी नहीं उठे वहीं जैस्मीन है जो अपने प्यार भरे अंदास से अलिगोनी को उठाने आती है लेकिन अलिगोनी है जो नहीं सुनते हैं ना ही उनकी बात मानते हैं और वो सोते हुए नजर आते हैं जिसके बाद रुबीना दिलेक देखती हैं कि अलि अभी तक सो रहे हैं और तब ही आती है अलिगोनी से पूछने कि आखिर ऐसा क्या हुआ जिससे कि वो अभी तक सो रहे हैं वैल यहां पर अलि बोलते हुए भी नजर आते हैं कि रात में वो लेट सोई थे और वो काफी ज्यादा परिशान भी नजर आ रहे हैं यहां पर रुबीना कहती है सब कुस ठीक है ना तबियत ठीक है तुम्हारी जिसके बाद अलि कहते हैं नहीं तबियत ठीक है बस थोड़ा सा परिशान हूँ वैल यहाँ पर जास्मीन को लेकर अली काफी ज्यादा परिशान है क्योंकि जिस तरह से जास्मीन आए और उसके बाद वो रुपीना दिलाइक लेक के बाद एक कमेंट्स कर रही थी और इसी बात से अली काफी दुखी नजर आ रहे हैं बिग बॉस के खर में खेर अब देखना ये है कि अली गोनी और जास्मीन बसीन कैसी एक होकर आगे की गेम को खेलते हैं या यहाँ पर जास्मीन और एली के बीच आजाएंगी दूरिया क्या वजह बनेंगी रुपीना दिलेक क्या कहना है आपको इस पर आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बत